हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम फंडामेंटल ऑफ physical geography के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। फंडामेंटल ऑफ physical geography में हम स्टार्ट करेंगे कि ब्रह्मांड कैसे बना हुआ है, big bang की थ्योरी से स्टार्ट करेंगे कि ब्रह्मांड के बनने की थ्योरी क्या है। तो उसके बाद हम देखेंगे कि आपका ब्रह्मांड बना, उसके बाद हम आएंगे कि आपका प्लेनेट, सोलर सिस्टम, फिर अर्थ के बारे में आएंगे। तो हम पहले करते हैं कि वर्ल्ड जो universe है वो कैसे बना हुआ है। तो ये मेरी हैंड रिटन नोट्स है जो आपका geography Optional paper के लिए है। तो आप इसके इस बेसिस पे आप खुद से अपना नोट्स भी बना सकते हैं। तो ये आपका वीडियो को पॉज करके भी आप चाहे तो इसको इस टाइप का नोट्स बना सकते हैं खुद से। तो मैं क्लास को स्टार्ट करता हूँ अब। Origin of the universe, ऐसा इस टॉपिक में हम डील कर रहे हैं कि ओरिजिन ऑफ the universe कैसे हुए, ब्रह्मांड कैसे बना है। तो इनिशियली ऐसा कंसीडर किया जाता था कि साइंटिस्ट साइंटिस्ट का ऐसा मानना है कि इनिशियल स्टेज पे big bang थ्योरी के बेसिस पे कि इनिशियल स्टेज पे ये क्या पूरा ब्रह्मांड एक पॉइंट पे सीमित था, एक डार्क पॉइंट था, एक पॉइंट पे बहुत इतना पूरा ब्रह्मांड सीमित होगा। That means क्या होगा कि ब्रह्मांड के जितने पार्टिकल्स होंगे सब एक ही पॉइंट से ओरिजिन हुए हैं और एक ही पार्टिकल, एक ही आपका सब, आ, पार्टिकल होगा। तो एक पार्टिकल्स का क्या आप ऐसे कंडीशन में होता है कि आपका बहुत ज़्यादा टेम्परेचर होगा और बहुत ज़्यादा डेंसिटी होगा इस पार्टिकल का। बहुत ज़्यादा टेम्परेचर और डेंसिटी होने के कारण क्या होता है, ये पार्टिकल आपका बर्स्ट हो जाता है। बर्स्ट होना that means फट जाता है। जैसे कि आपने बम्स को ब्लास्ट होते हुए देखा होगा। तो वो क्या होती है कि जैसे ये आपका हाई टेम्परेचर होने के कारण ये बर्स्ट हो गया, जैसे ये फटता है तो फटने के कारण इसके जो पार्टिकल्स हैं वो पूरे फैल जाते हैं, दूर दूर से फैल, फैल जाते हैं। तो आपने नोटिस किया होगा कि जब भी हाई टेम्परेचर से कुछ चीज़ें जलती है तो उससे पार्टिकल्स जो होते हैं वो जल करके क्या होता है कि उसके सब एटॉमिक पार्टिकल्स दूर दूर हो जाते हैं। That means sub atomic particles हम किनको बोलते हैं, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, ये सारे चीज सब, सब एटॉमिक पार्टिकल्स है। सब एटॉमिक पार्टिकल्स इससे क्या हो गए, पूरे अलग अलग हो गए। बहुत ज्यादा हाई टेम्परेचर था। तो ये घटना अप्रोक्स कंसीडर किया जाता है कि 15 बिलियन ईयर्स एगो हुआ था, 15 बिलियन ईयर्स एगो ये घटना हुई थी। उसके बाद क्या होता है, एक और पार्टिकल्स इसमें कंसीडर किया जाता है इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के सिवाय एक न्यूट्रिनो आपका पार्टिकल है वो भी कंसीडर किया जाता है कि न्यूट्रिनो भी था। ये आपका क्या होता है कि इतने सारे सब एटॉमिक पार्टिकल है, ये आपका जब हाँ, ये आपका जब ब्लास्ट हुआ था तो उस समय तो बहुत ज़्यादा टेम्परेचर था, तो इस कारण से ये पार्टिकल सब एटॉमिक पार्टिकल दूर दूर थे। जब ये अर्थ आपका क्या, अर्थ सॉरी ये universe जब आपका इसके जो पार्टिकल्स ठंडे होंगे, जब भी हमारा कोई भी चीज़ फैलता है तो वो धीरे धीरे ठंडा होना स्टार्ट होता है। जब ठंडा होना स्टार्ट होगा तो इसके पार्टिकल्स आपका क्लोज आने लगेंगे। क्लोज आकर के क्या करेंगे, ये एक एटम्स का फॉर्मेशन करेंगे। अप्रोक्स ऐसा कंसीडर किया जाता है कि अप्रोक्स आफ्टर 3 लाख ईयर्स बाद क्या होता है कि इसके जो पार्टिकल्स हैं वो आपका एक साथ आ जाते हैं और टेम्परेचर उस समय डिक्रीज होकर के आपका फोर थाउजेंड डिग्री सेल्सियस के अप्रोक्स हो जाता है। तो इस कारण से देखेंगे फोर थाउजेंड डिग्री सेल्सियस के टेम्परेचर हो रहा है और four thousand degree Celsius temperature होने के कारण एटम्स का फॉर्मेशन होता है। हम इस बुक नोट्स के बेसिस पे आप डील करते हैं कि इसके समझेंगे कि कैसे आपका ये फॉर्मेशन हो रही है। तो जैसा आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, इनिशियली जो था, there initially there was only dense point. Dense point that means teeny ball teeny ball shape का आपका हमारा जो universe था उससे ओरिजिन हुए। Dark point and and the entire energy and the matter were situated inside that point. मतलब इनिशियल स्टेज पे सिर्फ एक डेंस पॉइंट था, बहुत ही आपका डेंस पॉइंट that means जिसकी डेंसिटी अधिक होगी, जिसमें टेम्परेचर अधिक होगा, वैसा एक पॉइंट था और उसी में हमारा पूरा का पूरा ब्रह्मांड सिचुएटेड था इसी में से। आफ्टर that देखते हैं कि इसके स्टेजेस क्या है, किस किस कैसी आ, पहले क्या हुआ उसके बाद क्या हुआ। तो स्टेजेस हम देखेंगे कि ब्रह्मांड के बनने के पूरे स्टेजेस के बारे में यहाँ पे डिस्कस करेंगे। Big bang एक्सप्लोजन हुआ। Big bang एक्सप्लोजन में क्या होता है कि ये फटता है ये पार्टिकल, और फटने के बाद ये घटना कब हो रही होती है, अप्रोक्स फिफ्टीन बिलियन ईयर्स एगो, और due to which space, matter and time came into existence. That means क्या, इससे पहले की टाइम हम क्या ले, जब ब्रह्मांड ही नहीं था तो, तो ये और स्पेस क्या ले, तो ऐसा कंसीडर किया जाता है कि इसी टाइम से हम क्या होता है, स्पेस और मैटर और टाइम का एग्जिस्टेंस हुआ। उसके बाद क्या होता है कि ये जब आपका फटा तो ये क्या होता है कि जलते जलते आपका वॉलीबॉल के शेप का हो जाता है। जैसे आपने देखा होगा कोई भी चीज़ आपका गुब्बारे सा जलता, आपका जलता हुआ छोड़ दो तो वो थोड़ी देर में तुरंत से कैसा गुब्बारे सा हो जाता है। गुब्बारे सा हुआ, उसके बाद क्या हो जाएगा कि थोड़ी देर बाद वो आपको देखेंगे कि उसके जो पार्टिकल्स हैं वो आपका जलते जलते दूर हो जाएंगे और क्या फायर बॉल टाइप का ये अपीयर होने लगता है। और उसी सिचुएशन में आपका देखते हैं इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और न्यूट्रिनोज की फॉर्मेशन होती है इस, इस घटना के बाद। आफ्टर that क्या होता है, इसके बाद हम देखेंगे कि electron, proton, neutron are charge particle होते हैं। ये चार्ज पार्टिकल होते हैं, हम सब एटॉमिक पार्टिकल्स हैं ये। तो ये चार्ज पार्टिकल्स तो होते हैं और क्या होती है, जैसे हम जानते ही हैं कि इलेक्ट्रॉन क्या होता है, नेगेटिव चार्ज होता है, प्रोटॉन आपका पॉजिटिव चार्ज होता है। तो ये चार्ज पार्टिकल्स हैं। Their movement formed giant thermonuclear. तो इसका जो मूवमेंट है, ये जो इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन ये अपना यहाँ पे आपका सेपरेट हो गए थे ब्रह्मांड से, डेंस पॉइंट से। उसके बाद क्या होंगे कि ये आपका जैसे ये आपका चार्ज पार्टिकल अलग होकर के ये आपका रिवोल्यूट करने लगे। उस समय होता क्या है कि तो अभी तो टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हाई है, इस कारण से सब एटॉमिक पार्टिकल्स दूर हैं, लेकिन इनकी टेंडेंसी होती है कि वो क्या, उनकी चाहते होती है कि हम एक साथ आ जाएं।
एक साथ आने के लिए जैसे ही इनको मौका मिलेगा तो इस मौके की तलाश में ही होते हैं कि ये ऐसा, ऐसा मौका कब मिल पाएगा इनको, तब मिल पाएगा जब इसका टेम्परेचर कम होगा। टेम्परेचर कम होने से क्या होता है कि गुरुत्वाकर्षण बल के कारण दो चीजें एक दूसरे को अपने टुवर्ड्स खींचती है। अब दो चीजें एक दूसरे को अपने तरफ खींचेगी तो हमेशा ये गुरुत्वाकर्षण बल का आपका नियम ही होता है, गुरुत्वाकर्षण का नियम, कि दो चीजें जो होती है, दो वस्तु एक दूसरे को अपनी तरफ खींचती है, उनका मास जितना बड़ा होगा उतना ज्यादा फोर्स से वो खींचेंगे एक दूसरे को। तो ये आपका क्या होता है, गुरुत्वाकर्षण बल। तो यही आपका यहाँ पे भी अप्लाई होगा इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के साथ। ये लोग क्या करेंगे, ये ज्वाइन होकर के एटम बनाना चाहते हैं। तो हम देखते हैं क्या, within first three minute of, of the big bang event the atom began to form. पहले तीन मिनट के बाद ही देखते हैं कि एटम बनना स्टार्ट हो जाता है। उसके बाद देख, देखते हैं हम यहाँ पे कि due to the expansion, due to the expansion temperature cooled down to 4000 degree Celsius. अब क्या होता है कि जब आपका देखेंगे ब्रह्मांड फटा, यहाँ पे ब-, ब्रह्मांड के फटने के ये जो एटम्स था, एटम के फटने के, एटम सॉरी, ये डेंस पॉइंट के फटने के बाद क्या होता है कि आपका जो पार्टिकल्स दूर दूर हो गए। जब भी कोई चीजें फैलती है तो वो धीरे धीरे ठंडा होता है। जैसे ये ठंडा होना स्टार्ट होता है तो इसकी टेम्परेचर अप्रोक्स 4000 डिग्री सेल्सियस तक कम हो जाती है। Approx 3 lakh year, around 3 lakh years बाद में ये big bang घटना के 3 लाख ईयर्स बाद ये आपका देखते हैं इसका टेम्परेचर जब 4000 डिग्री होता है तो एटॉमिक मैटर बनने लगते हैं। अच्छा, एटम्स तो पहले बन गए थे, एटम्स विद इन 3 मिनट में बन गए थे big bang के बाद, लेकिन एटॉमिक मैटर कब बन रहे हैं? आफ्टर, आफ्टर 3 लाख ईयर्स। इसका क्या मतलब है, एटम पहले गए, बन गए और एटॉमिक मैटर बाद में बन रहे। हाँ, मतलब क्या होता है कि एटम्स पहले बहुत छोटे-छोटे पार्टिकल्स हैं ना, छोटे-छोटे पार्टिकल्स जो आपका स्मॉलेस्ट पार्टिकल है वो पहले बनेगा, वो स्मॉलेस्ट पार्टिकल दूसरे स्मॉलेस्ट पार्टिकल को एक एटम दूसरे एटम के साथ कंबाइन होकर मॉलिक्यूल बनाएगी। ऐसे एक ही सिमिलर लाइक आपका सब्सटेंस से आपका क्या बनेगा, सिमिलर एटम से आपका मैटर बनेगा, कोई पदार्थ बनेगा। तो ऐसा ही आपका देखेंगे कि मैटर बनना स्टार्ट हो गया। That means क्या कि छोटे-छोटे स्मॉल पीसेस ऑफ स्टोन ये सारे चीजें बनने लगे। कि उसके बाद देखते हैं क्या कि जब ये, अ, बहुत ज़्यादा ऐसे ही आ-, आपका अट्रैक्शन फोर्स लगते रहेगा तो इस कारण से क्या होती है, जब गैसेस, अभी तो गैसियस स्टेट में है एटम्स, वो एक दूसरे को खींच रही है, तो उस कारण से देखेंगे स्टार का फॉर्मेशन होता है, जैसे हाइड्रोजन ये सारा चीज़ें जो भी होगी, तो ये स्टार्स आपका फॉर्म होना स्टा-, स्टार्ट हो जाते हैं। स्टार में क्या होता है, जो आपका हेवी एटम्स होता है ना, जिसका आपका द्रव्यमान अधिक होता है, वो सेंटर में होता है एटम्स का। जैसे मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, सन का ड्रॉ करता हूँ, तो सन ये है, तो सन में आपका हीलियम होता है इसके सेंटर में, हाइड्रोजन इसके जो ये सराउंड में होता है। ये हाइड्रोजन क्या होता है, हाइड्रोजन कंबाइंड हो, हो करके हीलियम बनाती है, और कंबाइंड होने के बाद क्या होती है, ये जब हेवी हो जाएगी तो ये आपका सेंटर में चली जाती है। तो ये हैवी चीजें क्या होती है, सेंटर में आपका सिचुएटेड होती है, कोई भी आपका मैटर हो उसमें। तो ऐसा ही ही हम सन को भी कंसीडर कर रहे हैं, ऐसे ही आपका सारे स्टार के सेम फीचर्स होंगे कि उनमें क्या होगा, जब एटम्स कंबाइन होने लगेंगे और कंबाइन होकर के आपका हैवी मेटल हैवी एटम बनेगा तो वो क्या होगा, सेंटर में आ जाएगा। तो इस टाइप्स का आपका देख रहे हैं कि यहाँ पे क्या हो रही है कि आपका स्टार फॉर्म्ड होने लगे और star formed accumulation of the atoms formed star किससे बन रहे हैं, तो जब आपका बहुत सारे एटम्स कंबाइन होने लगे तो आपका स्टार बना। Group of star together forms galaxies, बहुत सारे स्टार्स होते हैं तो वो क्या करते हैं, आपका गैलेक्सी फॉर्मेशन करते हैं। हमारे गैलेक्सीज के कितने स्पायरल आर्म है, थ्री स्पायरल आर्म है। ऐसे हम क्या करें, छोटे छोटे स्टार्स है, एक स्टार यहाँ, एक स्टार यहाँ, एक ऐसे, तो ये क्या होने लगे, एक पर्टिकुलर अरेंजमेंट में स्टार्स अरेंज होने लगे। इस टाइप से अरेंज होने लगे ना कि इनको आप क्या करो, ऐसे अरेंज कर लो ना, तो आपको क्या मिलने वाला है, यहाँ से ऐसा गैलेक्सी मिल जाएगा, ठीक है। तो ये क्या होती है गैलेक्सी, जिसमें आपका बहुत सारे स्टार्स क्या होते हैं, पर्टिकुलर सीक्वेंस में अरेंज हो जाते हैं और गैलेक्सी का फॉर्मेशन करते हैं। तो ये आपका क्या हो गया कि group of stars together form galaxy. अब देखते हैं गैलेक्सी क्या है। तो देखिए एक गैलेक्सी तो ये हो गई, एक गैलेक्सी ये हो गई, एक गैलेक्सी ये हो गई। हमारी गैलेक्सी का क्या नेम है, तो हमारी गैलेक्सी का नेम यहाँ पे नोट किया हुआ है, मंदाकिनी गैलेक्सी, ठीक है। तो एक जो हमारे पास है कि ये तो गैलेक्सी ठीक है, हमारी मंदाकिनी गैलेक्सी ये है, तो लेकिन हम क्या होती है कि चलो बहुत सारे स्टार मिलकर के एक गैलेक्सी बनाई, एक गैलेक्सी बनाई। अब ये क्या होगी, फिर से गैलेक्सीज का ग्रुपिंग होगा। गैलेक्सीज की कितनी की ग्रुपिंग होती है, थ्री थ्री की ग्रुपिंग होती है। थ्री गैलेक्सीज एक साथ मिलकर के क्या करती हैं, सुपर क्लस्टर ऑफ गैलेक्सीज बनाती हैं। मतलब क्या, गैलेक्सीज का समूह, super cluster of galaxies. Group, grouping of the galaxies are today super cluster of galaxy. तो देखते हैं कि हमारा जो सुपर क्लस्टर ऑफ गैलेक्सी है, that means हमारे जो आपका मंदाकिनी गैलेक्सी है, उसका नेबर गैलेक्सी और कौन कौन से है, एंड्रोमेडा गैलेक्सी है एक, और दूसरी है एम थर्टी टू गैलेक्सी। तो ये दो हमारे क्या है, नेबर आपका गैलेक्सीज है। ऐसे ही क्या है कि दूसरा आपका सोलर सिस्टम, सॉरी दूसरी आपका सुपर क्लस्टर ऑफ गैलेक्सी लेते हैं तो उसमें भी आपका इस टाइप के थ्री होते हैं आपका गैलेक्सीज अलग अलग। इसके बाद आ जाते हैं क्या, ये यहाँ पे नेम नोट किया गया है कि आपके ये हमारी मंदाकिनी गैलेक्सी है और इसकी नेबर गैलेक्सी जो है, मतलब आपका बोले कि हमारा जो पड़ोसी वाला जो आकाश गंगा ले सकते हैं वो क्या है आपका कि पड़ोसी जो है वो एंड्रोमेडा गैलेक्सी है और एक और है एम थर्टी टू, मतलब मेजियर थर्टी टू गैलेक्सी है। इसके बाद आ जाते हैं कि जब ये सारा चीज़ें, चलो गैलेक्सी तो बन गई, अब गैलेक्सी बनने के बाद में क्या हुई, ये तो स्टार्स की ग्रुपिंग और ग्रुपिंग से हमारा गैलेक्सी बन गई, फिर सुपर क्लस्टर ऑफ गैलेक्सी बन गई। इसके बाद होता क्या है कि आपका सोलर सिस्टम बनना स्टार्ट होगा। That means क्या, इसी में से आपका एक स्टार होगा, इसमें इतने सारे स्टार्स हमने बनाए थे, इस स्टार में कोई सा एक स्टार है जो आपका क्या है, सन है, और इस सन में क्या करेगा आपका, यहाँ पे देखेंगे सोलर सिस्टम बनने लगे। That means क्या, सन होगा, इसके सराउंड में आपका बहुत सारे छोटे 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 प्लेनेट्स होंगे। सन में हमारे सोलर सिस्टम में कितने प्लेनेट है? अभी फिलहाल तो एट है, ठीक है, पहले नाइन थी, बट वो क्या किया गया है कि इसको आपका प्लूटो को बाहर कर दिया गया है, क्योंकि उसकी आपका देखते हैं हाईली इलिप्टिकल पाथ फॉलो करता था और ये क्या करता था कि आपका जो नेपच्यून की गैलेक्सी को वो इंटरसेक्ट कर देता था। Because of this reason क्या किया है साइंटिस्ट ने उसको आपका आउट ऑफ जो हमारा प्लेनेट की प्लेनेट की जो आपका क्लासिफिकेशन था उससे आउट कर दिया गया है। तो after 10.5 billion years our solar system came into existence. इसके आप देखिए कि जो आपका big bang थ्योरी हुआ था ये 15 बिलियन ईयर्स एगो हुआ था। इससे जस्ट आपका 10.5 बिलियन ईयर्स बाद क्या हो रहा है आपका कि इसके बाद हमारा सोलर सिस्टम बन रहा है। तो ये आपका पूरी यहाँ से नोट्स है, तो आप इसकी चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर आप इसकी नोट्स हैंड रिटन आप खुद से बना सकते हैं। आगे डिस्कस करते हैं कि इसको सपोर्ट करने के लिए कुछ तो एविडेंसेस होने चाहिए। कैसे मान जाए कि ये आपका big bang थ्योरी ऐसा हुआ है? तो इसके लिए क्या है कि हबल आपका एक टेलीस्कोप आपका साइंटिस्ट हबल हबल नाम के एच ई आप एच ई हबल एक साइंटिस्ट हैं, उन्होंने क्या किया था 1920 में ऑब्जर्व किया था टेलीस्कोप के थ्रू, और उन्होंने बताया कि क्या हो रहा है कि जो universe है ना, जैसे big bang थ्योरी में बोले कि आपका ब्लास्ट हुआ और जितने पार्टिकल्स है वो दूर दूर हो गए, तो उन्होंने ये नोटिस किया कि क्या हो रहा है कि अभी भी पार्टिकल्स ना एक दूसरे से जो दूर जा रहे हैं, ऐसा कंसीडर किया जाता है। ऐसा उन्होंने नोटिस किया कि जो हमारा अर्थ है और मून है उन दोनों के बीच की डिस्टेंस क्या हो रही है, फोर सेंटीमीटर आपका दूर हो जाता है मून अर्थ से एवरी ईयर। एक ईयर में आपका सन, ये सन है, ये मून है, तो इनके बीच की distance four centimetre every year increase हो रही है। मतलब क्या, जैसे एक्सप्लोजन के टाइम हुआ था कि वो हमारा universe एक्सपांड हुआ था, तो वो एक्सपांशन अभी भी चल रहा है। ये सन ले लूं मैं और ये मून ले लूं तो ये क्या हो रही है, इनके बीच की डिस्टेंस अभी भी बढ़ रही है और इनका एक्सपांशन हो रहा है, मतलब फैला हो रहा है, ये अभी भी दूर जा रहे हैं, फैल रहे हैं। तो ये कंडीशन अभी भी सेटिस्फाइड होता है, ये हबल टेलीस्कोप के थ्रू आपका देखा गया है। तो ये आपका एक साइंटिस्ट थे और जिन्होंने 1920 में आपका क्या किया है, इसको ऑब्जर्व किया था। और H. E. Hubble observed 1920, he observed from the Hubble telescope that the distance between the two stars are uh, increasing. Moon is going 4 centimeter away from the uh, Earth every year. ये हमारा सॉरी सन नहीं अर्थ से क्या हो रहा है, हमारा जो मून है वो कंटिन्यूअसली आपका क्या हो रहा है कि फोर सेंटीमीटर दूर जा रहा है। यहाँ पे आपका अर्थ और मून की डिस्टेंस है, सॉरी मैंने यहाँ पे अभी बताया था सन, तो ये आपका अर्थ और मून के बीच के डिस्टेंस फोर सेंटीमीटर इंक्रीज हो रही है, जो एच ई हबल टेलीस्कोप से हाँ ये ऑब्जर्व करके इन्होंने एच ई हबल साइंटिस्ट जो हैं उन्होंने बताया 1920 में। और इनको सपोर्ट करने की इनकी बातें अकेले ही तो कोई मानने के लिए तो उतने साइंटिस्ट है कि क्रिटिसाइज करने के लिए रहते हैं कि एक आया तो उनको क्या है कि रॉन्ग प्रूव करने के लिए दूसरे साइंटिस्ट पहले से वो रेडी रहते हैं। लेकिन इनके कंडीशन में क्या हुआ कि ये चीज़ें दूसरे भी साइंटिस्ट इनको क्या करते हैं कि इनकी बात की सहमति प्रदान करते हैं कि हाँ जॉर्ज इम्बेंटेरे होते हैं 1966 में वो भी बोलते हैं हाँ कि हमारा यूनिवर्स फैल रहा है। और रॉबर्ट वेगनर होते हैं वो भी यही चीज यही थ्योरी को आपको फुलफिल का फिर से वो भी आपका सेटिस्फाइड करते हैं कि हाँ हमारे यूनिवर्स कंटिन्यूअसली क्या हो रही है, एक्सपॉन्स हो रही है, फैल रही है। तो ये हो गई। उसके बाद देखते हैं कि जॉन माथर जो होते हैं वो भी बोलते हैं, एक ये भी साइंटिस्ट होते हैं मैरीलैंड यूएसए का। Scientist started research in astronomy named Cobb. वो क्या था कि वो एक आपका कोब आपका रिसर्च इंस्टीट्यूट है नासा का, वो कॉस्मिक बैकग्राउंड एक्सप्लोर। तो वो क्या करते हैं कि वो भी इस चीज़ को नोटिस करते हैं कि क्या हो रही है कि हमारा यूनिवर्स क्या हो रहा है कि फैल रहा है। एंड लॉन्च्ड ए सैटेलाइट। उन्होंने क्या किया था कि कोब आपका कॉस्मिक बैकग्राउंड एक्सप्लोर जो नासा का ऑब्जर्वेटरी रिसर्च सेंटर है वहाँ से उन्होंने सैटेलाइट लॉन्च किया था 8 kilometre above the earth surface, earth से 8 किलोमीटर ऊपर। This satellite continuously studies about the universe. ये जो सैटेलाइट है कंटिन्यूअसली अर्थ के बारे में स्टडी कर रहा है। And the study clears that the object stars are going far from each other. ये जो स्टार हैं एक दूसरे से दूर जा रहे हैं, बस यही है। उसके बाद क्या है कि फ्यूचर हमारा एक्सपेक्टेशन है कि फ्यूचर में जा करके क्या होने की पॉसिबिलिटी है। तो फ्यूचर में दो ही चीजें हो सकती है कि जैसे हमारा ओरिजिन हुआ है ब्रह्मांड का एक पॉइंट से, तो फिर से वो क्या हो जाए कि एक पॉइंट पे आ जाए, तो मे बी पॉसिबल क्या है कि बिग क्रंच हो जाए, है ना। That mean जहाँ से हमारा ओरिजिन हुआ था अर्थ का, वैसे ही वो रिटर्न होकर के एक पॉइंट पे फिर से आ जाए। उसके बाद आ जाता है कि दूसरे भी आपका है कि इसका कॉन्ट्रेरी में आपका ये बोला जाता है कि नहीं, हमारा जो होगा कि ब्रह्मांड के जितने पार्टिकल्स हैं ना, एक दूर जाते जाते वो क्या हो जाएंगे, कहीं बहुत दूर निकल जाएंगे और कभी वापिस ही नहीं होंगे। तो ये ऐसा भी कंसिडर किया जाता है। तो दो पॉसिबल है। तो हमें क्या करना है, फाइनल आंसर में जब भी बतानी है तो हमें दोनों टाइप की आंसर बतानी बैलेंस वे में। तो expansion in the frozen future, ये कि फ्यूचर में जाकर के आपका क्या हो सकता है, फ्रोजन हो जा हो सकता है। तो ये हमारा क्या है, आपका फर्स्ट क्लास का आपका नोट्स है। तो इस टाइप से हम कंप्लीट करेंगे one by one every topic, छोटी छोटी वीडियोज के थ्रू, टॉपिक बाय टॉपिक। और देखेंगे नेक्स्ट क्लास में हम देखेंगे स्टार के फॉर्मेशन की स्टार कैसे बना हुआ है। और एक और भी थ्योरी होती है कि स्टेडी स्टेट आपका थ्योरी होती है। तो ऑप्शनल में हमें सारे थ्योरी जानने होती हैं कि क्या क्या चीज़ें आपका कैसे ब्रह्मांड बना हुआ है। तो ये तो बेसिक आपका थ्योरी था, तो ये आपका है यहाँ पे। इसके ये तो आपका यूनिवर्सली एक्सेप्टेड थ्योरी है जिसको हम बेसिकली हर किसी को पढ़ना पड़ता है ये थ्योरी किसी भी एग्जाम के पर्पस के लिए। तो इसके बाद करेंगे नेक्स्ट आपका कि स्टार के फॉर्मेशन थ्योरी, और हमें देखेंगे स्टेडी स्टेट और आपका big bang के बीच के डिफरेंस। आज इस वीडियो में बस इतना ही, और आने वाले क्लासेस की अपकमिंग वीडियो की जानकारी के लिए इस चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर लीजिए, सो दैट आपको जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो तुरंत से आपको इसकी अपडेट मिल जाएगी। इवन मैं ट्राई करूँगा कि डेली बेसिस पे करूँ। Thank you.